नमस्कार, Raaznama T V पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली को साजिश के तहत डुबाने के मामले में हरियाणा के सी एम मनोहर लाल खट्टर ने आम आदमी पार्टी को आंकड़ों सहित करारा जवाब दिया है। सी एम ने पलटवार करते हुए यहां तक कह दिया कि आम आदमी पार्टी वालों को यह तक पता नहीं कि बैराज क्या होता है। अगर अज्ञानता का पुरस्कार किसी को देना हो तो वो दिल्ली आपके लोगों को देना चाहिए। सी एम मनोहर लाल ने आपदा में राजनीतिक भाषा बोलने का मेरा स्वभाव नहीं है, मगर जब सामने वाले ऐसा बोलते हैं तो मुझे उत्तर जरूर देना पड़ेगा। मैं इस ढंग से जवाब दूंगा कि अगर अज्ञानता का पुरस्कार किसी को देना हो तो दिल्ली की आम आदमी पार्टी के लोगों को देना चाहिए। इसका कारण यह है कि हथनी कुंड बैराज क्या होता है इनको पता नहीं है। बैराज में एक नदी होती है और उसकी साइड में नहरें निकाली जाती है। नदी पानी के बहने का प्राकृतिक स्रोत है। नहरें सिंचाई विभाग की आवश्यकता के हिसाब से चलती है। यहाँ पश्चिमी यमुना और पूर्वी यमुना नहर है। पूर्वी यमुना की कुल कैपेसिटी पाँच हजार क्यूसेक है, पश्चिम की अठारह हजार क्यूसेक है। पानी जब एक लाख क्यूसेक तक होता है तब तक तेईस हजार क्यूसेक दोनों नहरों से निकालते हैं, बाकी यमुना में जाता है। एक लाख क्यूसेक से ज़्यादा पानी होने के बाद सी डब्ल्यू सी के निर्देश है कि दोनों नहरों का पानी तुरंत बंद कर दिया जाना चाहिए। इसकी वजह यह है कि उसके बाद पानी नहरों में चलेगा तो पानी के प्रेशर से पत्थर आते हैं और नहर के गेट को तोड़ सकते हैं। वो पानी मैदानी इलाकों में फैल जाता है। नेचुरल सोर्स नदी है, सारा पानी उसमें जाना चाहिए। ये नियम एक्सपर्ट का है। ग्यारह अप्रैल को यमुना में तीन लाख उनसत्तर हजार क्यूसेक पानी आया। ये सारा पानी यमुना में जाना था। बैराज की कैपेसिटी एक लाख की है, बाकी यमुना में जाना है। आप वाले कह रहे हैं कि पानी क्यों नहीं छोड़ा। पहली बात यह है कि नहरों में पानी नहीं छोड़ा जा सकता। अगर छोड़ भी देते तो उनमें तेईस हजार क्यूसेक ही जाता, फिर तीन लाख छियालीस हजार क्यूसेक पानी बचता, वह पानी यमुना में ही जाता। दिल्ली डूबने का अगर ये लोग बैराज से पानी छोड़ने को बता रहे हैं तो ये इनकी नासमझी है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।